Saral Srimadbhagvadgita. Gita chintan aur bodh। लेखक Ramchandra Jorwar, दार्शनिक सिद्ध साधक। अध्याय तीन, कर्मयोग। कुल श्लोक तैतालीस। भाग ग्यारह। श्लोक नौ से सोलह यज्ञ कार्यों की आवश्यकता पर जोर देते हैं। श्लोक नौ, अध्याय तीन। कर्मबंधन। तदर्थ कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचार। विषय, भगवदार्थ कर्म करने के निर्देश। अनुवाद, यह मानव समाज उन कर्मों से बंधा हुआ है, जो यज्ञ के प्रयोजन से किए गए कर्मों को छोड़कर अन्य कर्मों में लगे हुए हैं। अतः हे अर्जुन, तुम आसक्ति को त्याग दो और यज्ञ के लिए अपना कर्तव्य पूरी तरह से करो। चिंतन, कर्म कितने प्रकार के होते हैं? अनेक प्रकार के कर्म सर्वत्र प्रकट होते हैं। केवल मनुष्य ही कर्म नहीं करते। यह सारा दृश्य और अदृश्य संसार कर्म द्वारा निर्मित है। दरअसल जिस अज्ञात सिद्धांत को हम ईश्वर मानते हैं, वह भी कर्मों से बंधा है। अर्थात इस संसार में कर्म से कोई नहीं चूकता, यहाँ तक कि खुद भगवान भी। तो हम कर्म से बचने की कोशिश क्यों करते हैं? कर्म हमें हमारे जन्म से बांधता है, लेकिन हम उनसे दूर भागते हैं। जितना तुम दौड़ोगे, उतना ही वे पीछे चलेंगे। इस श्लोक में भगवान ने कर्मों का भेद बताया है। एक कर्म जो यज्ञ के अवसर पर किया जाता है, और उसके अलावा अन्य कर्म। हमें पहले यहाँ यह समझना चाहिए कि यज्ञ का अर्थ क्या है, जिससे हमें इस श्लोक को समझने में मदद मिलेगी। होम हवन बलिदान हमारी दृष्टि में आते हैं, इसलिए हम उन्हें ही कुर्बानी मानते हैं, लेकिन वे प्रतीक हैं, परंपराएं हैं, कर्मकांड होते हैं जो हमें हमारे कर्तव्य का बोध कराते हैं। यज्ञ नैसर्गिक कर्म है जो परमाणु अणु से ही पूरे ब्रह्मांड पर लागू होता है। बीज का गुण जड़ना है, यह उनका स्वाभाविक धर्म है, यही उनका बलिदान है। जन्म जन्मांतर को जीना जीव का स्वाभाविक धर्म है, यही उनका बलिदान है। अगर वह जीने के लिए संघर्ष नहीं करेगा, अगर वह कोशिश नहीं करेगा, तो उसका जीवन रुक जाएगा। उसके लिए संघर्ष करना पड़ता है, प्रयत्न करना पड़ता है, संकल्प करना पड़ता है। ऐसे बलिदानों के अलग अलग मायने होते हैं। स्वाभाविक धर्म, पुरुषार्थ, संकल्प अर्थात त्याग। भगवान यहाँ अर्जुन को इस बलिदान की याद दिला रहे हैं। भगवंत कहते हैं, यह मानव समाज कर्मों से बंधा हुआ है, बलिदानों के अलावा अन्य कर्मों में लगा हुआ है। अर्थात दूसरे लोग भी कर्म करते हैं, लेकिन कर्तव्य या संकल्प के रूप में नहीं। वे केवल अपने भ्रामक सुखों के लिए प्रयास करते हैं। वे उन चीजों के लिए प्रयास करते हैं जो वे नहीं चाहते। व्यसन, वासनाएं बिना त्याग के किए गए उनके कर्म हैं। उन्हें अपने से आगे कोई दूसरी दुनिया नहीं दिखती। तो भगवान अर्जुन को और चेतावनी दे रहे हैं, हे अर्जुन, आप आसक्ति को त्याग कर यज्ञ के लिए अपने कर्तव्यों का पूरी तरह से पालन करें। यहाँ भगवान अर्जुन के लिए जिन कर्मों का चुनाव कर रहे हैं, वे यज्ञ के लिए श्रेष्ठ कर्तव्य कर्म करने वाले हैं। कौरवों जैसे स्वार्थी, धोखेबाज शासकों से लोगों को बचाने की जिम्मेदारी अर्जुन की है।
यही उसका कर्तव्य है और यही उसका कर्म है। इसे यज्ञ के अवसर पर किया जाने वाला कर्तव्य कहते हैं। सारा संसार निरंतर अपने सुख के लिए जी रहा है, लेकिन एक राजा का कर्तव्य अलग होता है। यह एक संकल्प से बंधा हुआ है। यही उनका बलिदान है। जब धर्मराज ने इंद्रप्रस्थ की स्थापना की तो वह राजसूय यज्ञ उनके द्वारा किया गया था। तब से पांडव लोगों के राजा बन गए। उन्होंने खुद को लोगों के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध किया है। इसलिए भगवान कहते हैं, इस आसक्ति को, अपने प्रति आसक्ति को त्याग दो और उस शाही बलिदान के लिए निर्धारित अपने कर्तव्यों का पालन करो। बोध, हम क्यों रहते हैं? आप किस लिए जीते हैं? हम अक्सर यह नहीं जानते, इसलिए हम गलत चीजों के लिए संघर्ष कर रहे हैं। जीने का लक्ष्य निश्चित होना चाहिए, उसको कहते हैं यज्ञ। हमें अपने कर्तव्य का बोध कराने के लिए अलग अलग समारोहों और त्योहारों में अलग अलग यज्ञ किए जाते हैं। उस समय उस यज्ञ में आधा संकल्प हमारे हाथ से छूट जाता है। वे हमें उस संकल्प की शपथ लेने के लिए कहते हैं। ये शपथ मंत्रिमंडल के समान है, लेकिन हम उस समय उनका अर्थ नहीं समझते हैं। विवाह के समय किए जाने वाले यज्ञ में वर वधु जीवन भर एक दूसरे की खुशियों का ख्याल रखने की शपथ लेते हैं। सात कदम हमें साथ चलने को कहते हैं। वे एक दूसरे के नक्शे कदम पर चले और जीवन भर एक दूसरे के साथ चले। मौत तक साथ रहने के लिए एक दूसरे का हाथ दिया जाता है। इसलिए ये अनुष्ठान बलिदान को देखते हुए किए जाते हैं। लेकिन लोग उनके अर्थ को किस हद तक समझते हैं, यह केवल इस बात से तय होता है कि उनकी जीवन भर की यात्रा कैसे होती है। श्लोक दस और ग्यारह अध्याय तीन। सहयज्ञ प्रजा सृष्ट्वा पुरोवाच प्रजापति अनेन प्रस्विष्य ध्वमेश देवान भावयतानेन ते देवा भावयन्तु व परस्पर भावयन्त श्रेय यह परम वाप्स्यत। विषय प्रजापति की आज्ञा अनुसार कर्म करने से परम पुण्य की प्राप्ति। अनुवाद प्रजापति ब्रह्मा ने कल्परंभी यज्ञ से प्रजा की रचना की और उनसे कहा कि तुम इस यज्ञ द्वारा उन्नत हो और यह यज्ञ तुम्हारी मनोवांछित मनोकामना पूर्ण करे। आप इस यज्ञ से देवताओं की पुष्टि करें और देवता आपकी पुष्टि करें। इस प्रकार नि स्वार्थ भाव से एक दूसरे का उपकार करने से परम कल्याण की प्राप्ति होगी। चिंतन हमारे धार्मिक ग्रंथों में कहा गया है कि भगवान ब्रह्मा ने इस जीवित प्राणी को पृथ्वी पर बनाया था। ब्रह्मा, विष्णु और महेश का उल्लेख धार्मिक ग्रंथों में क्रमशः इस सृष्टि के निर्माता, पालनकर्ता और लयकर्ता के रूप में किया गया है। प्रजापति अर्थात प्रजा के रचयिता। प्रजा की रचना करते समय भगवान ब्रह्मा ने उनके साथ साथ उनके कर्मयज्ञ की भी रचना की ताकि उन प्रजा का जीवन उन्हीं की सिद्धियों से चल सके। कल्प की शुरुआत वह समय है जब इस धरती पर इस जीवन का निर्माण हुआ था। इस जीवन रूप को इसके निर्माण से लेकर इसके अंत तक एक कल्प माना जाता है। इसलिए जब मनुष्य ने इस धरती पर जन्म लिया तो उसके साथ उनके कर्म भी जुड़ गए।
अर्थात मनुष्य की रचना कल्प के प्रारंभ में उसके यज्ञ प्राकृतिक कर्म से हुई थी। यह तब था जब भगवान ब्रह्मा ने उस आदमी से कहा कि आपको इस बलिदान के माध्यम से ऊंचा किया जाना चाहिए और यह बलिदान आपकी इच्छाओं को पूरा करे। मनुष्य अपने प्राकृतिक कर्म के अनुसार जीने के लिए भोजन, वस्त्र और आश्रय की पूर्ति करता है। ईश्वर ने प्रकृति में आवश्यक तत्वों की रचना पहले ही कर दी है। मनुष्य इन्हीं तत्वों के द्वारा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। तो वह उन तत्वों को प्राप्त करने के लिए जो प्रयत्न करता है वही उसका यज्ञ है और उसी से उसे जीवन जीने के लिए मूल तत्व प्राप्त होते हैं। आगे ब्रह्मा मानव से कहते हैं, तुम इस यज्ञ से देवताओं को पुष्ट करो। एक किसान खेत में अनाज बोता है, उसके पहले वह खेत जोतता है, फिर वह उस खेत को खाद और पानी देता है, तभी बीज जड़ लेता है और खेत से भरपूर अनाज किसान के हाथ में आ जाता है। यह सब काम देवी भूदेवी की पूजा है। तभी पृथ्वी देवी हमें भी पुष्ट करती है। यदि तू स्वार्थी है, अन्न नहीं बोता, खाद पानी नहीं देता और खेती नहीं करता, तो वह भूमि देवी तेरा भला कैसे करेगी? स्वार्थ छोड़कर हम धरती पर खेती करें, उसमें बीज बोएं और खाद पानी दें, वो धरती माता हमें अन्न भी प्रचुर मात्रा में देगी। इस प्रकार पृथ्वी देवता और मनुष्य एक दूसरे को उन्नत करते हैं और मनुष्य सुखपूर्वक अपना जीवन व्यतीत करता है और परम कल्याण को प्राप्त होता है। बोध, इस ब्रह्मांड में कोई शक्ति काम कर रही है जो जीवन का निर्माण करती है। इस शक्ति को हम ब्रह्म कहते हैं। जीवन के निर्माता ब्रह्मा हैं। साथ ही हम इस जीवन रूप की रक्षा करने वाली शक्ति को विष्णु कहते हैं। वह इस जीव के कल्याण की परवाह करता है, उन्हें खतरे से बचाता है। और ब्रह्मा का एक दिन और एक रात मनुष्य का एक कल्प है। जीवन को समाप्त करने वाली शक्ति को हम महेश अर्थात शंकर कहते हैं। ये तीन बल पूरे ब्रह्मांड में काम कर रहे हैं। तो शाश्वत समय सृष्टि, अवस्था और जीवन की लय का एक सतत चक्र है। कल्प के बाद कल्प आ रहे हैं और जा रहे हैं। यह नियम ग्रहों और तारों पर भी लागू होता है। इन तीन अलग अलग शक्तियों के पीछे एक मुख्य या मुख्य बल है जिसे हम परमात्मा, ईश्वर या भगवंत कहते हैं। श्लोक बारह अध्याय तीन। इष्टान भोगान ही वो देवा दास्यन्ते यज्ञ भाविता तैर्दतान प्रदायैभ्यो यो भुङ्क्तेस्तेन स। विषय, देवताओं को भोग लगाए बिना भोग लगाने वालों की निंदा। अनुवाद, यज्ञों से बल पाकर देवतागण बिना मांगे ही तुम्हें मनोवांछित भोग अवश्य देते रहेंगे। इस प्रकार जो मनुष्य देवताओं द्वारा चढ़ाए गए भोजन को बिना उन्हें चढ़ाए खाता है, वह चोर है। चिंतन, यज्ञ से कौन से देवता तृप्त होते हैं? पंचमहाभूत हमारे भगवान हैं। ये जीवित हैं जो उन्हें बनाते और बनाए रखते हैं। हमें उनके लिए क्या बलिदान करना चाहिए? यदि हम वायु देवता को मजबूत करना चाहते हैं तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वायु प्रदूषण को अनुमति दिए बिना हर जगह हवा को कैसे स्वच्छ रखा जाए।
आजकल हम कहीं भी कूड़ा फेंक देते हैं, कुछ भी जला देते हैं, वाहनों पर कोई प्रतिबंध नहीं है। हम गैर जिम्मेदाराना ढंग से जंगलों में आग लगा देते हैं क्योंकि प्रदूषण को दूर करने की पूरी ज़िम्मेदारी सरकार की है। कहीं भी थूक देते हैं, शौच कर देते हैं, पालतू जानवरों को कहीं भी शौच करवा देते हैं। रासायनिक कारखाने चलाता है और अपना धुआँ आसमान में छोड़ता है। मनुष्य जिन सभी चीजों से बचते हैं, वे ही इस वायु देवता को मजबूत करती हैं। इसी तरह पानी की समस्या भी विकट है, जिन्हें हम जल देवता कहते हैं। लेकिन हमने जल को जल देवता के रूप में देखना छोड़ दिया है। सीवर, प्लास्टिक, कूड़ा करकट, लाशें, मरे हुए जानवर और नदियों, नालों, समुद्रों में प्रदूषण छोड़कर वे जल प्रदूषण बढ़ाते रहते हैं। क्या हम इससे बच नहीं सकते? हाँ, लेकिन यहाँ समाज, व्यक्तियों और सरकार की इच्छा विफल हो रही है। लोग अपनी ज़िम्मेदारी समाज पर डालते हैं, समाज अपनी ज़िम्मेदारी सरकार पर डालता है। लेकिन हर कोई खुद को जवाबदेह नहीं रखता। जरूरत के मुताबिक पेड़ काटे गए, इसलिए बारिश कम हुई। फिर जब सूखा पड़ा तो मैं हताश हो गया। इसके लिए उन्हें दोषी ठहराया जाना था। लेकिन अगर सौ साल के जीवन में प्रत्येक व्यक्ति द्वारा चार पेड़ लगाए भी जाएँ तो पूरी वसुंधरा हरी भरी हो जाएगी और कहीं भी पानी की कमी नहीं होगी। हमने इन पंचदेवताओं को बिना किसी लाभ के देवता के रूप में देखना बंद कर दिया है। हम यह भी भूल गए हैं कि देने वाले को भगवान कहते हैं। उनके प्रति यह दिव्यता का भाव न होने पर हम उनके लिए यज्ञ नहीं कर सकेंगे और उनका पालन पोषण नहीं कर सकेंगे। यदि हम अपने स्वभाव के अनुसार जीवन भर इन पंचमहाभूतों का ध्यान रखेंगे तो निश्चित रूप से वे देवता संतुष्ट होंगे और हमारे भोजन, वस्त्र और आवास की आवश्यकताओं को समय पर पूरा करेंगे। कुछ गिरने नहीं देंगे। परंतु जो मनुष्य उनके दिए हुए अन्न जल से बिना उनकी बात माने अपना पेट भरते रहते हैं, वे चोर हैं। बोध, हम पेट के बारे में सब कुछ जानते हैं, लेकिन हम इस बारे में ज़्यादा नहीं सोचते कि वह भोजन और पानी कहाँ से आता है। ये पंचमहाभूत भोजन और पानी के लिए हमारी भूख को लगातार संतुष्ट कर रहे हैं। अगर हमें स्वच्छ हवा न मिले तो हमारी साँसें दम घुटने लगती हैं, हमारा जीवन दम घुटने लगता है। लेकिन उस स्वच्छ हवा को बनाए रखने के लिए हम क्या करते हैं, इसके बारे में थोड़ा सोचो। स्वच्छ जल न हो तो अनेक रोग हो जाते हैं। तो हम अपनी नदियों, नालों, समुद्रों को स्वच्छ रखने के लिए क्या करते हैं, उसके बारे में भी सोचो। सूर्य की किरणें शरीर पर न पड़ने से हड्डियाँ खोखली हो जाती हैं, तब जीवन घटता है। इस पर विचार करते हुए हम पृथ्वी पर शुद्ध प्रकाश लाने के लिए क्या करते हैं, इस पर भी विचार करें। यह भी विचार करें कि कैसे कंक्रीटीकरण द्वारा रासायनिक रूप से दूषित पानी मिट्टी को छोड़ देता है और मिट्टी को खराब कर देता है। हमें दिन में कम से कम एक बार इस बात पर चिंतन करना चाहिए कि हम इन जन्मदाता माता पिता के लिए किस तरह के ऋणी हैं जैसे कि हम पैदा हुए हैं।
श्लोक तेरह अध्याय तीन। यज्ञशिष्टाशन संतो मुच्यन्ते सर्वकिल विषय भुंजते ते त्वघ पापा ये पचन्त्यात्म कारणात्। विषय, बचा हुआ अन्न खाने वालों की स्तुति और इसके विपरीत करने वालों की निंदा। अनुवाद, यज्ञ से बचा हुआ भोजन करने वाला सज्जन व्यक्ति समस्त पापों से मुक्त हो जाता है, परंतु जो पापी अपने शरीर पोषण के लिए भोजन पकाते हैं वे पाप ही खाते हैं। चिंतन, यज्ञ के बाद बचा हुआ भोजन कृषि के लिए आवश्यक बीज, पौधे आदि हैं। कुछ फसलें बीज से उगती हैं, कुछ फसलें पौधों की शाखाओं से आती हैं, कुछ फसलें पर्णपाती पौधे हैं। गन्ने जैसी फसलें अपनी छड़ी लेकर आती हैं। इसकी पूरी जानकारी किसान को होनी चाहिए, नहीं तो अगर इन बीजों को सहेजा नहीं गया, संरक्षित नहीं किया गया, तो वे पौधे इस भूमि से गायब हो जाएंगे। यदि पौधे ही लुप्त होने लगे तो मनुष्य कृषि में क्या बोएगा और रोपेगा? तब अराजकता होगी। बोने और बोने के लिए बीज न रहेगा, परंतु भूमि मरुभूमि हो जाएगी। मनुष्य और अन्य जानवर जीवित नहीं रहेंगे। धरती गलने लगेगी। बीजों का महत्व जानने वाले किसान उन बीजों को हर साल अलग रख देते हैं। वे ध्यान रखते हैं कि अन्य जानवरों, कीड़ों को संक्रमित न करें। हर साल वे नए बीज बोते हैं। जो लोग इसके बारे में नहीं जानते वो इन बीजों को खा लेते हैं। इस धरती पर शाकाहारी और मांसाहारी हैं। मनुष्य सर्वाहारी है, वह दोनों को खाता है, शाकाहारी और मांसाहारी। इसके लिए वह जल मछली, पक्षी, पशु जैसे मुर्गी, बकरी आदि का मांस खाता है। बाघ और शेर जैसे खूंखार जानवर सिर्फ मांस खाते हैं। वे हिरण और अन्य जानवरों का शिकार करके जीवित रहते हैं। इसके लिए मछली, मुर्गी, बकरी, हिरण आदि जानवरों को बड़े पैमाने पर पाला और संरक्षित किया जाता है। यह उन जानवरों का बीज है। अनाज, पौधों, जानवरों, मछली को उगाने के लिए आवश्यक बीजों के अलावा जो भोजन ग्रहण किया जाता है, वह यज्ञ के बाद बचा हुआ भोजन होता है। मनुष्य का पहला धर्म पृथ्वी पर सभी जानवरों, पक्षियों, जलीय जानवरों और पौधों को संरक्षित करना है। जो लोग यह काम नहीं करते वो इससे बना खाना खाते हैं, लेकिन वे अपनी जिम्मेदारी भूल जाते हैं। उनका एकमात्र लक्ष्य जीवित रहना है। परमेश्वर ने उनकी तुलना पापियों से की है। इस अर्थ में भगवान इस श्लोक के माध्यम से अर्जुन को बीज के महत्व के बारे में आश्वस्त करते हैं। यज्ञों से बचे हुए अन्न को खाने वाला सज्जन व्यक्ति समस्त पापों से मुक्त हो जाता है, परंतु पापी जो अपने शरीर के पोषण के लिए भोजन पकाते हैं वे पाप ही खाते हैं। बोध, यह वसुंधरा विभिन्न पेड़ों और जानवरों से घिरी हुई है। यहाँ अनेक प्रकार के पौधे, जलीय जंतु, थलीय प्राणी, पशु पक्षी पैदा हुए हैं। यहाँ तक कि वैज्ञानिक भी अभी तक यह पता नहीं लगा पाए हैं कि इनके बीज कैसे बने। प्राकृतिक आपदाओं के कारण कुछ पौधे और जानवर गायब हो गए। मनुष्य इस धरती पर रहने वाला सबसे उन्नत प्राणी है, लेकिन अपने स्वार्थ के लिए उसने यहाँ कई पेड़ पौधों और जानवरों का वध भी किया।
उसने अपने घरों और कारखानों का विस्तार करना जारी रखा, लेकिन उसे अभी भी यह एहसास नहीं है कि इस सांसारिक वैभव में उसने जो पतन स्थापित किया है वह आत्मघाती है। सभी पेड़ पौधों, पशु पक्षियों की रक्षा की जाए तो ही वह भी यहाँ सुखपूर्वक और आनंद से रह सकता है, क्योंकि उसे इस बात का एहसास नहीं है कि यहाँ हर जीवन ईश्वर ने बनाया है। इसलिए वह वनों की कटाई करता है, वनस्पति की रक्षा करने के बजाय उसे नष्ट कर देता है। जानवरों का वध करना, यह निश्चित रूप से भविष्य में उसे महंगा पड़ेगा। यदि वह आज से ही उनकी रक्षा, पेड़ पौधों और जीव जंतुओं की रक्षा का यज्ञ आरंभ कर दे तो इस धरती पर उसका अपना अस्तित्व ही बचेगा। श्लोक चौदह पंद्रह अध्याय तीन। अन्नाद्भवन्ति भूतानि पर्जन्यादन्नसंभवम् यज्ञाद्भवति पर्जन्यो यज्ञ कर्म समुद्भव कर्म ब्रह्मोद्भव विद्धि ब्रह्माक्षर समुद्भवम् तस्मात् सर्वगतम ब्रह्म नित्यम यज्ञ प्रतिष्ठितम। विषय सृष्टि चक्र का वर्णन। अनुवाद, सभी जानवर अन्न से उत्पन्न होते हैं। अन्न उत्पादन वर्षा से होता है। यज्ञ से वर्षा होती है और निर्धारित क्रियाओं से यज्ञ होता है। माना जाता है कि कर्मों की उत्पत्ति वेदों से हुई है और वेदों की उत्पत्ति अविनाशी ईश्वर से हुई है। इससे सिद्ध होता है कि सर्वव्यापक परम अक्षर परमात्मा सदैव यज्ञ में प्रतिष्ठित होता है। चिंतन, यह संपूर्ण दृश्यमान और अदृश्य ब्रह्मांड ईश्वर के ज्ञान, उनके ज्ञान का आविष्कार है। इसके निर्माण से पहले अकेले भगवान ध्यान कर रहे थे, लेकिन अध्यात्म कहता है कि वे उस एकांत और साधना से थक गए। तब ईश्वर के मन में पहला विचार ब्रह्मांड की रचना का था। उसी से यह ब्रह्मांड बना है। ईश्वर के मन में सृष्टि की रचना का विचार ही इस सृष्टि का ज्ञान है। पूर्ण ज्ञान, मनुष्य ने उसी ज्ञान को अपने मस्तिष्क में धारण करने का प्रयास किया। निरंतर मनन चिंतन के बाद उन्होंने उस ज्ञान को मौखिक रूप दिया, उसके आलेख अक्षर बनाए, ग्रंथों में बदलने का प्रयास किया है। इसे एकत्र और संपादित किया गया था। यही ज्ञान वेद, उपनिषद आदि ग्रंथों में लिखा गया है। उसके बाद मनुष्य इसी तरह की किताबें बनाता रहा। इसलिए भगवान ने इस श्लोक में वर्णन किया है कि किस प्रकार सृष्टि का यह चक्र स्वयं से उत्पन्न हुआ है। हम अपनी आंखों से देखते हैं कि सभी सजीवों का निर्माण अन्न से हुआ है, क्योंकि अगर अन्न न हो तो इस धरती पर सृष्टि का विस्तार रुक जाएगा। अन्न की उत्पत्ति वर्षा से अर्थात जल से होती है। सभी इस बात से भी सहमत होंगे कि अगर इस धरती पर पानी नहीं होता तो इस जीवन का जन्म ही नहीं होता। सूरज समुद्र के पानी को वाष्पित कर देता है और बारिश होती है। अर्थात सूर्य अपने स्वाभाविक धर्म के अनुसार संसार को तप्त करने का यज्ञ निरंतर कर रहा है। उसी यज्ञ के कारण जल पृथ्वी पर वाष्पित हो जाता है और उसके बादल बनते हैं और वर्षा होती है। यज्ञ निर्धारित कर्मों के कारण अर्थात प्राकृतिक कर्मों के कारण होता है। सूर्य, समुद्र, पृथ्वी, वायु, आकाश सभी अपने निर्धारित कर्म के अनुसार कार्य करते हैं, तो वे अपने निर्धारित कर्मों के कारण बलिदान हैं। वे भगवान द्वारा निर्धारित नियमों का पालन कर रहे हैं, यानी उन कर्मों का बिल्कुल पालन कर रहे हैं।
वे बिना किसी प्रयास के अपना यज्ञ कर रहे हैं। कर्मों की उत्पत्ति वेदों से हुई है और वेदों की उत्पत्ति अविनाशी परमात्मा से हुई है। कर्म हमेशा विचारों से पैदा होता है। विचार ज्ञान है। परमाणु का अणु भी विचार से भरा होता है। तदनुसार इसके इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन एक दूसरे के चारों ओर घूमते हैं। यह सब संसार के रचयिता की इच्छा और ज्ञान का आविष्कार है। उसी को मनुष्य वेद या ज्ञान कहता है। अर्थात इस संपूर्ण सृष्टि, ब्रह्मांड की रचना उस अविनाशी परमात्मा की इच्छा और विचारों का आविष्कार है। जिसका नाश नहीं वह अविनाशी है, और वे कोई और नहीं बल्कि एकमात्र पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान हो सकते हैं। भगवान अर्जुन को परम अक्षर परमात्मा के विषय में आगे बताते हैं कि इससे सिद्ध होता है कि सर्वव्यापक परम अक्षर परमात्मा यज्ञ में सदा आदर पाते हैं। संपूर्ण सृष्टि के क्रम को ध्यान में रखते हुए सभी की उत्पत्ति निर्माता, ब्रह्मांड के निर्माता, सर्वोच्च होने और उनके दिल में इच्छा है। यह ओम अक्षर के रूप में प्रकट हुआ और परमाणु अणु ज्ञान यज्ञ के माध्यम से बस गया। बाद में उस ज्ञान यज्ञ से इस सृष्टि का विस्तार बढ़ता गया, बढ़ता गया। बोध। ब्रह्मांड की इस रचना के बारे में मनुष्य हमेशा से हैरान रहा है। उसका विस्तृत वर्णन इस श्लोक में आता है। इस श्लोक से संपूर्ण सृष्टि के निर्माण से लेकर सृष्टि का चक्र कैसे चलता है, इसकी बहुत जानकारी मिलती है। हम ईश्वर को प्रत्यक्ष रूप से नहीं देख सकते, लेकिन हम उसका आविष्कार देख सकते हैं। प्रत्येक परमाणु में विचार की एक श्रृंखला होती है। उस परमाणु अणु की क्रिया या कार्य उस पर होता है। इसका मतलब यह है कि ब्रह्मांड के सभी निर्माण का मूल बीज ब्रह्मांड के निर्माता के एक विचार, एक इच्छा में है, जिसे हम अक्षर कहते हैं। सर्वत्र एक ही अक्षर ओम कार्यरत है, इस ब्रह्मांड को चला रहा है। श्लोक 16 अध्याय 3। एवं प्रवर्तित चक्रम नानुवर्तयति यः अघायुरिंद्रियरामो मोघ पार्थ स जीवति। विषय: सृष्टि के चक्र का पालन न करने वालों की निंदा। अनुवाद: हे पार्थ, जो मनुष्य इस संसार में सृष्टि के चक्र के अनुसार कर्म नहीं करता, अर्थात अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता, वह इंद्रिय तृप्ति का पापमय जीवन व्यर्थ ही व्यतीत करता है। चिंतन। सृष्टि के मामले में हमारे कई कर्तव्य हैं, लेकिन बहुत से लोगों को जीवन जीने के तरीके के बारे में सही जानकारी नहीं होती है। लोग भगवान द्वारा दिए गए इस अनमोल जीवन की बात करते हैं और इसे व्यसनों, वासनाओं, मौज मस्ती का ग्रह बना लेते हैं। क्या यही जीवन है? जीवन जीना एक कला है, जीवन जीना आनंद है, जीवन जीना भी एक चुनौती है। प्रकृति हमें यह जीवन मुफ्त में देती है, इसलिए इसे किसी भी तरह से बर्बाद नहीं करना चाहिए। इसका भरपूर उपयोग करना ही हमारा सच्चा धर्म है। लेकिन जिधर देखो, लोग इस मामले में उतने गंभीर नहीं हैं जितने गंभीर होने चाहिए। उन्हें लगता है कि जीवन मजेदार है, इससे उनका खुद का जीवन अस्थिर रहता है, लेकिन संभावना है कि उनके कारण दूसरों का भी जीवन खराब होगा और वे संकट में पड़ेंगे। ये लोग इस बात को गंभीरता से नहीं लेते कि हमारा प्रकृति से कितना घनिष्ठ संबंध है, इसलिए वे जितना चाहे वाहनों का प्रयोग कर हवा को प्रदूषित करते रहते हैं। नियम तोड़कर और तेज रफ्तार से ये कई लोगों की जान जोखिम में डाल देते हैं।
भले ही वे जानते हैं कि प्लास्टिक से प्रकृति में प्रदूषण होता है, फिर भी वे प्लास्टिक का इस्तेमाल बंद नहीं करते। चाहे नदियां और नहरें सीवरों द्वारा प्रदूषित हो रही हों, फिर भी वे उनमें अपशिष्ट जल छोड़ना बंद नहीं करती हैं। कारखानों के रसायनों से दूषित अपशिष्ट जल उसमें रसायनों को छोड़ना बंद नहीं करता है। गुटखा, पत्ता, तंबाकू खाना बुरा लगने पर भी वे नशा चबाना नहीं छोड़ते और सड़क पर कहीं भी थूक देते हैं और लोग उनकी पीठ पर थूक देते हैं। वे अपने घरों, दुकानों, दफ्तरों का कूड़ा दूसरे लोगों के दरवाजे पर, सार्वजनिक सड़कों पर फेंकना बंद नहीं करते। ये लोग यह भी नहीं सोचते कि इन सब चीजों से प्रकृति का कितना प्रदूषण बढ़ता है। ये लोग न केवल दूसरे लोगों के लिए परेशानी का कारण बन रहे हैं, बल्कि वे लगातार उस धरती को भी प्रदूषित कर रहे हैं जिसने उन्हें जन्म दिया है। इस श्लोक में परमेश्वर द्वारा इन लोगों की निंदा की गई है। ये लोग अपने कर्तव्य के प्रति जागरूक नहीं हैं। ये लोग सिर्फ भोगी हैं। वे केवल हमारी इंद्रियों की गतिविधियों में फंस जाते हैं। उन्हीं के लिए परमेश्वर ने कहा है कि पापी जीवन वाले मनुष्य व्यर्थ जीते हैं। समाज भी हमेशा ऐसे लोगों की निंदा करता है। बोध। कई लोग जन्म लेते ही सम्मान के साथ जीवन का आनंद लेने के बजाय वामपंथी तरीके से जीवन जीने लगते हैं। उन्हें व्यसनों और वासनाओं में आनंद का अनुभव होने लगता है। उसके लिए वे दूसरों और प्रकृति के साथ अन्याय और अत्याचार करते रहते हैं। आप उन्हें ऐसा नहीं करने के लिए कह भी नहीं सकते। अगर कोई सड़क पर न थूकने, कूड़ा न फेंकने, जानवरों को गंदा न करने, गलत तरीके से पार्क न करने, गाड़ी ठीक से चलाने जैसी हिदायत देने जाता है, तो क्या सड़क आपकी है? उन्हें ऐसे भद्दे जवाब सुनने को मिलते हैं। ठीक है, यह बहुत बुरा नहीं होता अगर ऐसा कोई व्यक्ति थोड़ा अलग होता, लेकिन यह दुख की बात है जब आत्मनिर्भर स्वयंभू लोग एक ही भाषा का उपयोग करते हैं। कहा जाता है कि बुद्धिमान के लिए शब्द ही काफी होते हैं, लेकिन अब दुनिया में कौन ज्ञानी है और कौन बहुत ज्ञानी, इसका फर्क देखना मुश्किल हो गया है। क्या यह वास्तव में कर्तव्य मुक्त दुनिया की सुबह है? यहाँ तक हमने यज्ञादि कर्म की आवश्यकता बताते हुए तृतीय अध्याय के श्लोक 9 से 16 तक विषय की व्याख्या की है। श्री कृष्णार्पणमस्तु।